पति हमें नहीं मिल पाएंगे कभी, मेरे बच्चे छोटे छोटे अनाथ हो गए हैं, मैं विधवा हो गई, मैं तो।
तो भैया हमारे हाथ जोड़ते हैं, कहते हैं हम कुछ नहीं यहाँ करने आए हैं, खाली दंगल देखने आए रहन और बस मारिन बहुत खून चलता है, ठीक के बाद में लात उत मारिन है।
जब ड्राइवर के गाड़ी पे शीशा तोड़ के लगे चोट तो उसके खड़बड़ा गए हाथ, तो उसी तरीके से निकाला तो कुछ लोग मर गए हुए हैं।
पता ही नहीं चला कि कहाँ पर भैया मर गए हैं, ये जिंदा हैं, ये अस्पताल को भेजे गए, बाद में लखीमपुर से पता चला है।
करवा रहे थे कि आप ये बोल दो कि जो गृह मंत्री जी हैं उन्होंने आपको भेजा है कि मारने के लिए।
अजय मिश्रा ने।
जी जी।
जिसका पति मरा है, जिसका बाप मरा है, जिसका बेटा मरा है, उसके दिल पर हाथ धर के पूछिए कितनी दर्द उनको हो रही है।
उसी गाड़ी पे उसके मारा है, उसी घास लिया, उसको मारा है, वो के डंडा पीटा है, तो फिर उसी में से खींच लिया, फिर मेरे बेटे को उसमें से खींच लिया, तो बस, बस वो मारने लगे हैं।
किसान नहीं कहा जाएगा इन लोगों तो हम जैसे लोग आतंकवादी कहेंगे।
किसान नहीं, ये जल्लाद हैं, किसान तो ऐसा नहीं कर सकता है।
ये तो जल्लाद है ही है, हमारे बेटे को मार दिया, जो हमारे बेटे को मार दिया तो वो तो जल्लाद ही है, वो कोई किसान थोड़ो है। मेरा बेटा का किसान नहीं था, मेरा बेटा तो कि, किसान था।
वो किसान नहीं है, वो आतंकवादी हैं।
हम लोग झंडा लगाते हैं तो उसमें डंडा लाठी का तो नहीं लगाते हैं, तलवार का नहीं लगाते हैं, उन लोगों में था ऐसा जैसे कि वीडियो में है।
साफ मांगना चाहिए, उनको सजा मिलनी चाहिए बस।
देखिए हम आपको जिस तरीके से दिखा रहे हैं वो जो BJP के कार्यकर्ता जिनको बेरहमी से मारा गया था, इस आंदोलन जो चल रहा था, आंदोलन मैं इसको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम से ये तथाकथित किसानों का जो आंदोलन चल रहा है इसमें काफ़ी लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और उनमें से एक शामिल थे श्याम सुंदर जी, जिनके हम घर पर अभी खड़े हुए हैं। BJP कार्यकर्ता थे वो, वहाँ पर तैनात थे और उस वक्त जिस तरह ये आंदोलन में जो उपद्रव फैला था, लाठी डंडों से जिस तरीके से मारा जा रहा था, जो वीडियोज़ आप देख रहे होंगे अपने टेलीविज़न पर, उन्हीं के मैं घर हूँ, श्याम सुंदर जी के घर। उनकी बीवी है, ये उनकी वाइफ हैं। आपका नाम मुझे बता दीजिए।
रूबी देवी नाम है हमारा।
रूबी जी, ये कितने साल की बेटी है आपकी?
यह हमारी सात, सात महीने की बेटी है जी।
कितने बच्चे हैं मैम?
हमारी एक और लड़की तीन साल की है और हमारी ये सात महीना की एक बेटी है और ये हमारी ननद हैं, दो कुंवारी हैं, अभी इनकी शादी नहीं हुई है। हमारे दो देवर हैं और हमारी दो ननद हैं, इनकी अभी ये अपनी ससुराल वाली हैं और हमारे बूढ़े बूढ़े सास ससुर जी हैं और हमारे कोई भी नहीं है, इतने लोग हैं बस।
देखिए जिस तरीके से बता रहे, छोटी बच्ची है, एक तीन साल की बच्ची है, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है क्योंकि ये बता रहे थे उन्हें बुखार हो गया था।
उनकी बुखार है, हमारी लड़की पापा के बिना नहीं रह पाती, वो बहुत पूछती थी मुझसे कि हमारे पापा कहाँ गए हैं, तो हम कह रहे सिंगाई गए हुए हैं, कितनी देर में आएंगे, तो हम कहे अभी आते होंगे, वो रोते रोते बुखार आया उसको, अपनी नानी के साथ चली गई।
तो देखिए छोटी बच्ची अपने पिता के बिना नहीं रह पा रही थी, बुखार उसको आ गया, इसलिए अब उसको नानी के घर भेज दिया गया है। तो जिस तरीके से माहौल यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ, देखिए बीवी है उनकी, दो दो छोटी बच्चियाँ हैं, जिस तरीके से बता रही हैं, दो बहनें हैं, कुंवारी हैं, शादी भी करनी थी बहनों की, तो इतना ज़्यादा यहाँ पर जो भावुक माहौल है मैं वो महसूस भी कर पा रही हूँ, क्योंकि एक इंसान जो अपना काम करने के लिए गया था उसको नहीं पता था कि ये जो आंदोलन चल रहा है इसमें वो अपनी जान गंवा देंगे। उनके पिताजी हैं, सर आपका क्या नाम है?
बालक राम जी।
बा, बालक राम जी सर, आप जिस तरीके से मुझे पहले ये बताइए क्या हुआ था, आपको पता है क्या मामला हुआ था वहाँ पर, किस तरीके से ये उपद्रव फैला और कैसे आपके बेटे ने वहाँ पर जो भी हादसा हुआ?
ये नहीं जानते हैं, ये दंगल में हमारे दंगल हुआ था, जो वहाँ पर दंगल हर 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 साल होता है वहाँ, जो महाराज जी करवाते हैं वहाँ हमारा बेटा जाता है, बहुत दिन से जाता है। और फिर उसी जंगल में उधर से जब आया है तो उसके गाड़ी में बैठा था उसको तभी उसको पीटा पाटा है। और फिर कुछ नहीं, हमारा बेटा बहुत ही खुशामद करा है, हाथ पाँव जोड़ता है, बहुत खुशामद करता है, कहता है कि हम कुछ नहीं, हम नहीं जानते हैं, हमको ना हम हम किसान भाई जो है तो हमको मत मारो, हम क्या करने वाले हैं, कुछ नहीं करते हैं हम हम तो यहाँ एक दंगल देखने आए। इसी तरह से, से मेरा बेटा दे यही कह रहा है खाली। फिर उसको खींच के ऐसा भी मारा है, थोड़ी देर के बाद में उसको फिर बाद में हमें वो जो देखा है तो उसको नहीं पता चला है कि मेरे बेटे को कैसे
किसने किसने खींचा और किसने मारा उनको?
जो किसान वैसे हैं आंदोलन जो मचाए उसी ने मारा है हमारे बेटे, वही लोग मारे हैं हमारे बेटे को, इतने हैं वो सब मारे हैं हमारे बेटे को।
जो, जो आंदोलन कर रहे थे उन लोगों ने मारा?
फिर हम कुछ नहीं जान पाए हैं। फिर हमारे जो बेटे की जो लाश वहाँ से आई है पता चला, तब हमारा ये लखीमपुर वहाँ से एक हमारे गांव का लड़का था, तो वहाँ मुझसे पूछा गया कि देखे तो चिन्हो ये कहाँ के हैं, तो उसने कहा एक तो ये मेरे घर मेरे ही यहाँ का लड़का है ये Shyam Sundar. तो उसने फ़ोन किया, तब मेरा बेटा यहाँ से गया, पुलिस आई थी तो उसके साथ में गया वहाँ से, फिर सुबह बॉडी आई है हमारे बेटे की।
जी जी।
हाँ,
तो जिस जिस गाड़ी में आपके बेटे बैठे हुए थे क्या उस पर पथराव भी हो रहा था? आप जो जो गाड़ी में आपके बेटे बैठे हुए थे, जिस गाड़ी से आपके बेटे को खींचा था, आप जो बता रहे हैं, क्या पथराव हो रहा था उस गाड़ी पे?
उसी गाड़ी पे उसके मारा है, उसी घास लिया उसको मारा है, वो के डंडा पीटा है, तो फिर उसी में से खींच लिया, फिर मेरे बेटे को उसमें से खींच लिया, तो बस, बस वो मारने लगे हैं यही।
मारने लगे उसके बाद?
हाँ हाँ, उसके बाद मारने लगे।
ये माता जी हैं, आप क्या बता रही हैं मैम?
हाँ वो भैया हमारा हाँ हाँ
छोड़ दीजिए माइक, मैं पकड़ लेती हूँ,
हाँ।
हाँ हाँ गाड़ी में भैया बैठे रहे, वहाँ से दंगल देख के चले रहे, तो वहाँ
तुम पकड़ो ना का
वो वो आ रहे थे नेता कोई मौर्या।
पर वह लोग खड़े रहे, तो वह जीप में पाए गए तो उससे बूझने लगे, तो कहला हम कुछ नहीं है करे आन, हम देखने आयन हैं, खाली देखने आयन, बस मारे पीटे लागे। तो भैया हमारे हाथ जोड़ते हैं, कहते हैं हम कुछ नहीं यहाँ करने आए हैं, खाली दंगल देखने आए रहन। और बस मारिन बहुत खून चलता है। ती के बाद में लात उत मारिन ही, और ती के बाद में फोटो ही आया वाला तलवार उलवार से ने खांद दीन मार दीन, तो कुछ ने कहाँ चहलम बोर दीन। तो जब लहास मिल लहास फिर पठाई दीन लखीमपुर, कोई पुलिस उलिस ले गए, पुलिस बचाई थी है, पुलिस के हाथ से छीन लीन है, पुल-, पुलिस के हाथ से छीन लीन, एक बारी बचाई थी पुलिस, मार पीट दीन तो पुलिसों से ने छीन लीन है।
अच्छा,
तो के बाद में हमरे भैया
पुलिस ने बचाया, फिर उन्होंने खुद खुद घसीट लिया फिर एक बार।
छीन लीन पुलिस से, छीन लीन, छीन लीन, तो छीन लीन तो मार दीन है। के बाद में फोटो ही नहीं आवा, फिर पता ही नहीं चला कि कहाँ पर भैया मर गए हैं, ये जिंदा हैं, ये अस्पताल कहूँ भेजे गए। बाद में लखीमपुर से पता चला है लड़का हमारे यहाँ के वहाँ है, तो उसके तिर यहाँ की खबर करी गई कि भाई चटान, तो पता मिला कि चटाए गए हैं। तो कहा गया कि लखीमपुर मतलब गई है चटान आदमी वहाँ अस्पताल में, तो वो लड़का से कहा गया वो अस्पताल में देखो कि Shyam Sundar चटाने हैं, तो देखो यहाँ पर आए हैं अस्पताल में ढूंढो, तो वो ढूंढी जाए जब जानी थी तो भैया मरे मिले हैं। खा
आंटी जी, जिस जिन लोगों ने आपके बेटे को इतनी बेरहमी से मारा, उन लोगों को क्या आप किसान मानती हैं? क्या किसान हो सकते हैं?
हम जानते नहीं हैं कब क्या है वो।
मारी सरदार हैं जी।
जौन वहाँ रहे, जौन वहाँ रहा वो जौन सब गाड़ी उड़ी घेरी ना है वह मारे नहीं बिटिया।
वही मारे हैं। क्या बोल रही हैं आप बहन जी?
वो मेरे मारा, मैं मैं उसकी दीदी है, बहन है बड़ी। हाँ वो आ रहे थे मौर्या, वो उसकी स्वागत कर करने के लिए भैया मेरे जा रहे थे। हाँ तो वो ड्राइवर भी गाड़ी चला रहा था। मेरे भैया BJP में जुड़े हैं, बहुत साल से जुड़े हैं, तो मेरे भैया वहाँ हर साल जाते थे। तो उसी गाड़ी में भैया मेरे बैठे थे, तो वो सर जब ड्राइवर के गाड़ी पे शीशा तोड़ के लगे चोट, तो उसके खड़बड़ा गए हाथ, तो उसी तरीके से निकाला तो कुछ लोग मर गए हुए हैं।
अरे अरे, अच्छा, तो वो हादसा हुआ था जब पत्थर मारा तब जाके गाड़ी का बैलेंस बिगड़ा था।
हाँ तभी तब वो मर गए। तभी जो मारते थे वे वो रीस गए, तो हमारे भैया के मारे, तो हमारे भैया बहुत हाथ जोड़ने लगे कि हम वो कुछ करने नहीं, कुचलने नहीं आए थे, हमको महाराज नहीं भेजा मारने, हम मारने नहीं थे, हम इसमें बैठे थे, हम स्वागत करने के लिए जा रहे थे। तो वो भी नहीं माना। हमारे भैया को गाड़ी से पहले तो थोड़ी चोट लगी थी, सिर में खून बह रहा, भैया हमारे ऐसे हाथ जोड़े विनती कर रहे।
अच्छा, वो आप ही के भाई थे जिनको दिखाया जा रहा है खून बह रहा था, जो हाथ जोड़ के बैठे।
Shyam Sundar जी, तो वो मेरे भैया बहुत हाथ पाँव जोड़े, फिर नहीं माना तो मेरे भैया को खींच लिया, फिर पुलिस ने अपने गिरफ्तार कर लिया, फिर पुलिस से खींच लिया। तब मेरे भैया को इन्हें लात मारा तो गिर गए, तो कहे मेरे भैया के तलवार मार दिया, उसका सिर झुक गया, फिर चाहला में उसको डुबो दिया, मर भैया हमारा यहाँ गया था। फिर उसका फिर व्हाट्सअप नहीं मोबाइल पर दिखाना, फिर को उसको मतलब पुलिस ने बॉडी लो के गई थी एम्बुलेंस से चाहिए जैसे पहुँचाई, तब तलक हमको लोगों का पता चला था कि Shyam Sundar चुटा गए हैं। तो भर्ती हैं लखीमपुर में हो चाहे जहाँ हो, फिर हम लोग सहारा लगाए रहे, लगाए रहे, फ़ोन करते रहे।
अच्छा, तो वीडियो में वो लोग आपके भाई से क्या बुलवाने की कोशिश कर रहे थे, ये कि उनको किसी नेता ने भेजा है? आप, आप कौन है सर?
जी, हमारा गांव का है लड़का, दोस्त है हमारा।
अच्छा, आपके गांव का है।
जी जी।
अच्छा, तो ये हम वीडियो में देख रहे थे, जो वीडियो ये बता रहे हैं सर से खून बह रहा है, वो कुछ बुलवाने की कोशिश कर रहे हैं।
ये करवा रहे थे कि आप ये बोल दो कि जो गृह मंत्री जी हैं उन्होंने आपको भेजा है कि मारने के लिए।
अजय मिश्रा ने।
जी जी। तो वो कह रहा था कि हमको अजय मिश्रा जी ने भेजा है परंतु भीड़ को देखने के लिए और उनका स्वागत करने के लिए, मैंने मारने के लिए मैं नहीं आया हूँ। वो लास्ट मरते दम तक कहता है, हालांकि उसको तलवार की नोक पे कहलवा रहे थे, लेकिन वो बंदा तलवार की नोक पर भी सच बोला आखिर दम तक। ये भाजपा का सिंगाही मंडल से मंत्री है, कार्यकर्ता है। जी
बिल्कुल, हम देख पा रहे थे। देखिए, मैं आपको बता दूं, ये जो वीडियो इतने टाइम से वायरल हो रहा था जिसमें एक व्यक्ति के सर से खून बह रहा था, जो हाथ जोड़कर मिन्नतें कर रहा था इन तथाकथित किसानों से कि मुझे छोड़ दीजिए, और वो उससे उगलवाने की कोशिश कर रहे थे कि बोल तुझे यहाँ पर BJP के नेता ने, अ, उपद्रव फैलाने के लिए भेजा है, तो उन्होंने ये नहीं बोला। जिस तरीके से ये भी बता रहे हैं, उनके पड़ोसी हैं, ये बता रहे हैं कि उन्होंने मरते दम तक BJP कार्यकर्ता होने का उन्होंने साहस दिखाया और ये बोला कि नहीं, मुझे मारने के लिए नहीं भेजा था। और आप क्या जानते हैं इस पूरे मामले के बारे में?
नहीं, मैं वहाँ पर नहीं था, मैं लखीमपुर में था। मुझको जो सूचना मिली है शाम को कि वहाँ पर हुआ दंगा, तो Shyam Sundar मेरे घर का था, मेरा भाई जैसा था। तो हमने जब हमको पता लगा कि वो घायल हो गया है तो हम वहाँ डॉक्टर के वहाँ इमरजेंसी में थे। तो लास्ट में हमको लगभग दस बजे पता लगा कि उसकी मृत्यु हो गई है। तो हमको पीएम हाउस से फ़ोन आया कि कुछ बॉडी आई हैं तो आप उनको पहचान सकते हैं। तब मैं वहाँ पर गया हूँ तो मैंने इसको पहचाना है। और एक हमारे पत्रकार जी हैं रमन कश्यप जी, उनका भी मौके पर मौत हो गया, तो उनका कोई उनको पहचान नहीं हो पा रही थी। तो लास्ट में उनका चार बजे हुआ है, फिर हमने पीएम करवाया, फिर उनको लेकर यहाँ पर आए हैं। कल इनका दाह संस्कार हुआ है। जी।
तो रमन कश्यप की भी पहचान आप ही ने कर।
जी जी जी।
आप, आप उनके भाई हैं? अच्छा, तो आप थे साथ में जब ये मामला हुआ था पूरा?
जी हम साथ में नहीं थे जी। जी नहीं थे।
क्या कहेंगे आपके भाई की जिस तरीके से मृत्यु हुई है, जो ये दंगा फसाद की वजह से, उन लोगों को क्या कहेंगे? किसान हैं क्या वो लोग?
वो किसान नहीं है, वो आतंकवादी हैं।
आतंकवादी हैं?
जी।
इतने टाइम से देश में उन्होंने उपद्रव फैलाया हुआ है, आप चाहते हैं कि ये बंद होना चाहिए?
जी।
बंद होना चाहिए ये?
जी बंद
इंसाफ, इंसाफ मांगना चाहते हैं अपने भाई,
साफ मांगना चाहते हैं, उनको सज़ा मिलनी चाहिए बस।
इन लोगों को सज़ा मिलनी चाहिए।
हाँ, उनको जैसे हमारे भाई को मारा उसको।
अच्छा, ये, ये लोग काफ़ी टाइम से, अ, चला रहे हैं कि किसानों को पहले मारा गया, गाड़ी से कुचला गया। आप इस पर क्या कहेंगे? जिस तरीके से हम देख रहे थे कि डंडों से सर में उनके डंडे मारे जा रहे हैं,
वो हाथ जोड़कर विनती करता था, मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मैं गाड़ी से जा रहा हूँ, मैं कुचलने नहीं आया हूँ। यही आपसे वो कहना चाहते थे, टेनी महाराज ने भेजा, सांसद जी ने भेजा है कि मारने के लिए, बस यही बार बार कह-, कहलवाना चाहते।
कहलवाना चाह रहे थे। और ये जो Akhilesh Yadav, प्रियंका वाड्रा, ये सब लोग जो आ रहे हैं लखीमपुर, किसानों से मिलने आ रहे हैं, क्या आप लोगों के घर आया कोई?
जी अभी तक कोई नहीं आया है।
क्या आप लोगों की बात की? क्योंकि हम टेलीविज़न पर देख रहे हैं सब लोग किसानों की बात कर रहे हैं, उनकी मांग कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन जिन लोगों ने इस हादसे में, जिन मासूमों ने अपनी जान गंवाई, उन पर क्यों बात नहीं कर रहे हैं Akhilesh Yadav और प्रियंका वाड्रा?
यहाँ जी नहीं आए कोई जी नहीं।
यहाँ पर जो ये मरे हैं बेकसूर, इनके तरफ कोई बोलने वाला नहीं है, जबकि यहाँ पर जो माननीय गृह मंत्री जी हैं उनकी तरफ से तो कोई मारते दिखा नहीं है। वो केवल एक ब्लेम लगा रहे हैं ना कि गाड़ी से कुचला गया है, उसकी कोई वीडियो तो है नहीं। गाड़ी वहाँ पर पलटने की बात कर रहे हैं तो वहाँ जो जी जी आशीष मिश्रा की गाड़ी थी, मगर आशीष मिश्रा जी उसमें नहीं थे।
बोल रहे उनके बेटे की गाड़ी थी वो आशीष मिश्रा।
वो वहाँ पर उनके दंगल का प्रोग्राम हमेशा चलता है पच्चीस तीस साल से, वो तो उनका वही प्रोग्राम था, उसमें माननीय डिप्टी सीएम जी आ रहे थे तो उनको रिसीव करने के लिए जा रहे थे, लेकिन वहाँ मिश्रा जी जो उनके लड़के बेटे हैं वो नहीं थे वहाँ पर।
अच्छा अच्छा अच्छा
इस तरीके से घटना, मतलब उसमें कोई मंत्री जी के तरफ से कोई मारने का सबूत नहीं है, ना उन लोगों को मारा है। जितने लोग गाड़ी में थे उनकी डेथ ही हो गई है वहाँ पर लगभग, तो वहाँ मारने वाला कोई था नहीं।
अच्छा, जो गाड़ी में बैठे थे सबको मार दिया।
सारे मार दिए गए हैं, उसमें कोई बचा नहीं। एक लड़का लवकुश नाम का है, उन्हीं मंत्री जी के गांव का है, वो शायद लखीमपुर लखनऊ में रेफर किया गया है लखीमपुर से।
अच्छा अच्छा
जी उसकी भी हालत बड़ी गंभीर है। जी
अच्छा, और ये जो बोल रहे थे कि अजय मिश्रा और आशीष मिश्रा ने, मिश्रा ने भड़काऊ भाषण दिया, उसके बाद ये लोग वहां पर गए और दंगा हुआ।
सॉरी मैम, इसके बारे में जानकारी नहीं है, मगर जो ये हुआ है थोड़ा इसका है। अब वो भाषण क्या दिया है, वो इतना बड़ा चेहरा है तो भड़को भाषण नहीं दे सकते हैं, और लोकप्रिय नेता हैं यहाँ के, सब उनको चाहते हैं, तो अपने क्षेत्र में तो ऐसा नहीं कर सकते हैं।
तो आप कह रहे दंगल का प्रोग्राम था और वो कह रहे हैं कि मतलब ये जो दंगा हुआ वो उनकी वजह से हुआ।
जी नहीं, दंगल का प्रोग्राम उनका हमेशा होता है, तो दो अक्टूबर का होता है हमेशा। तो तीन अक्टूबर को उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री जी को समय नहीं मिल पाया होगा, तो तीन अक्टूबर को वो आ रहे थे उनके अपने प्रोग्राम में, हाँ, तो वहीं पर उन लोगों ने रोड जाम कर दिया, हेलीपैड जाम रोक लिया, तो इसी को लेकर ये
अच्छा, रोड जाम करा, पहले हेलीपैड हेलीपैड रोका।
जी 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 हेलीपैड पे वहाँ पे खड़े हुए हैं, और फिर रोड जाम कर दिए हैं, फिर सब ये कार्रवाई चालू हुई है। और गाड़ियाँ तोड़ी गई हैं पहले भी, जैसा कि जानने में आया है कि गाड़ियाँ तोड़ी गई हैं पहले, फिर इन लोगों ने कहा है कि स्वागत करने के लिए आप लोग वहाँ जाएंगे, जाया जाता है, हम लोगों को जाते हैं। तो अगर दंगा करने का अगर मकसद होता तो शायद फूल माला लेकर दंगा करने कोई नहीं जाता है। अगर कुचलने का मतलब होता तो फिर किस तरीके जाते हैं तो आप जानते हैं। फिर दो गाड़ी लेकर क्यों जाता आदमी, गाड़ी कमी नहीं उनके पास, ना ही आदमियों की कमी है।
बिल्कुल।
हैं
अच्छा, और जिस तरीके से अभी ये Akhilesh Yadav भी आ रहे हैं, आ, ये बात हो रही है जिनकी वजह से शायद कई मासूमों की जान गई है, लेकिन इन लोगों की बात नहीं हो रही है जिन्होंने अपनी जान गंवाई, जिन BJP कार्यकर्ताओं ने या जिस पत्रकार ने अपनी जान गंवाई है, उन लोगों की बात नहीं उछाल रहा है कोई भी, क्यों?
जी, किसान के लिए उनका जो उसमें हुए हैं, किसान कहते हैं अपने आप को, तो यहाँ पर किसान अगर था हमारे एरिया में तिकुनिया में अगर हो रहा था तो हमारे किसान तिकुनिया का तो कोई नहीं घायल मरा है, हमारे जानने में आया है। एक बहराइच का था, एक कहीं नानपारा का है और एक कहीं इधर पलिया साइड का है, उसमें हमारे तरफ के तो कोई नहीं है। और जो हमारे यहाँ के जो मरे हैं वो हमारे लखीमपुर के ही, एक हमारे गाँव का लड़का ये हो गया, निकासन के पत्रकार महोदय हो गए, लखीमपुर का शुभम मिश्रा हो गया है, और लवकुश बनबीरपुर, ये सब हमारे भी यहाँ के हैं। इसमें
अच्छा, तो मतलब वो BJP कार्यकर्ता थे, और जो ये बोल रहे हैं जो किसान थे वो बाहर के थे।
वो बाहर के हैं, बहराइच का है, जैसा कि टीवी पे जानने को मिल रहा है कि नानपारा बहराइच के दो लोग हैं और एक इधर कोई पड़ता है पलिया तरफ फार्म है वहाँ का था, और आए तो बहुत दूर दूर के लोग हैं।
हाँ, तो मतलब बोल रहे हैं कि किसानों को कुचल दिया, किसानों को कुचल दिया, लेकिन असल में वो किसान नहीं थे।
आ, किसान अब कहते हैं अपने आप को हैं, लेकिन किसान होता तो वो जो Shyam Sundar की डेथ हुई है वो हाथ जोड़ रहा है, मिन्नतें कर रहा है, तो किसान तो ऐसा नहीं करेगा। उसको मारने से काले कानून वापस तो नहीं हो जाएंगे ना। अगर उससे होने होते तो भाई उसको मार दिए, ठीक है, लेकिन क्या वापस हो गए? अगर आपको करना था, आप तो गाजीपुर में कहाँ कहाँ धरना कर रहे हैं ना, उससे तो आपको हल निकलना है। अब उनका विरोध करते, उनकी उनको झंडे दिखाते, ठीक है।
अगर आप किसान हैं तो आपको लगता है कि ये मांग जायज़ है इन लोगों की जिसके लिए आंदोलन कर रहे हैं?
नहीं, अब ये उनकी तरफ से लग रहा होगा, अब हमको तो नहीं लगता, इसके बारे में जानकारी नहीं है कि वो जायज़ है नहीं जायज़ है, अब वो जाने। लेकिन जायज़ झंडे दिखाने में हम लोग झंडा लगाते हैं तो उसमें डंडा लाठी का तो नहीं लगाते हैं, तलवार का नहीं लगाते हैं। उन लोगों में था ऐसा, जैसे कि वीडियो में है।
तलवारें भी थी, जिस तरीके से उनकी बहन ने बताया तलवार से वार किया गया।
जी जी हाँ, वहाँ पर जब हम पीएम करा रहे थे तो उसके सबका टारगेट एक ही था, ये ये सर फूटा है, तो यहीं पे यहीं पे सबके हुआ है। मेरे पास वीडियो भी है, तो उसमें हमको तो ये जानने को मिला है कि सारा पी, पीएम सबका हम ही ने करवाया वहाँ पे खड़े होकर, तो सबका यहीं पे ये सर पे सर पे मतलब गहरी चोट सर पे हुई है, बाकी टूटा पूरा शरीर है, मगर ये ये ज़्यादा है।
सबके सर पे मारा गया, यानी कि उनका मकसद जान से मारना था।
जार से मार देना था कि वो लड़का Shyam Sundar का जो वीडियो है तब तक वो जिंदा था, वो मरने के कंडीशन नहीं था, चोट था, लेकिन वो बच जाता है। उसके बाद में जैसे वीडियो कटा है, उन्होंने नहीं सक रहा है कि हम मारने आए हैं। जब उनको वो जान जान पाए हैं कि मतलब ये नहीं बोलेगा, तब उसको फिर मार दिया है। और फिर वहाँ पर जब मौके पर हम पीएम करा रहे थे तो वो कीचड़ में सना था, और जब जब का वो वीडियो है तब कीचड़ में नहीं सना था, केवल खून से लथपथ था।
इसका मतलब उनका मकसद पूरा उनको जान से मारना ही था।
जी जी जी।
तो Akhilesh Yadav बोलेंगे अब इस पर, अगर उन्हें ये चीज़ जानने को मिलेगी?
अगर वो नेता हैं और सबका हित चाहते हैं तो उनको बोलना चाहिए। ये भी तो उन्हीं के यहाँ के हैं, अभी तक तो नहीं बोले हैं।
अभी तक तो नहीं दिखा, अभी तक तो कुछ नहीं बोले।
प्रियंका जी भी कुछ नहीं बोली हैं, वो किसानों की बात कर रही हैं कि हम किसान के हित में कर रहे हैं। अब यहाँ पर तो कोई ऐसी जानकारी नहीं है कि यहाँ पर मिलने के लिए बोलेंगे।
किसान तो यहाँ भी है, इनके किसानों के हित की बात क्यों नहीं कर रहे?
किसान है, किसान हम लोग हैं, किसान ये भी तो हैं, कार्यकर्ता हम लोग BJP के बाद में हैं, पहले हम लोग तो किसान हैं, तो हम हमारे हित में तो नहीं बोले।
तो मतलब किसान उनकी नज़र में एक ऐसे किसान जो उनकी तरफ वाले तो किसान हैं, लेकिन आप लोग किसान नहीं।
नहीं, हाँ, उनको लगता है कि हम लोग किसान नहीं हैं, हम लोग छोटे मोटे भले किसान हो मगर हैं तो किसान। लेकिन हमारी तरफ से तो कोई, उनकी तरफ से कोई बयान नहीं आया है कि हम भी मिलने भी Shyam Sundar जी से आएंगे। टीवी पे बाइट उन्हीं की दिखाई जा रही है कि वो कितने मिन्नतें कर रहा है। आप लोगों का भी दिल पसीज गया होगा देख के, हैं। और फिर मेरा तो बचपन से साथ में रहा है, तो हमको तो बहुत कष्ट हुआ है उसको देख के। वहाँ पर हम पीएम करा रहे थे तो, तो उधर से कोई बयान नहीं आया कि हम उनसे मिलने जाएंगे। ये लोग भी तो उसमें शहीद हुए हैं।
तो ये लोग क्यों इस तरीके की राजनीति कर रहे हैं, सिर्फ एक तरफ जाकर दूसरी तरफ ना आना?
अब ये उनकी मानसिकता हो सकती है, तुच्छ सोच है। अब जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे, जनता जवाब देगी।
बिल्कुल। आप कुछ बोल रहे थे सर, किसान हैं आप भी?
किसान तो हम लोग भी हैं, अब ये थोड़ी ना किसी की हम डेट कर देंगे किसान के चक्कर में।
हाँ, ये किसान हैं जो दूसरे के सर में डंडा मार रहे हैं, लोग मिन्नतें कर रहे हैं, उसको नहीं बख्श रहे, किसान हैं ये,
इन लोगों को किसान नहीं कहा जाएगा, इन लोगों को तो हम जैसे लोग आतंकवादी कहेंगे।
आतंकवादी हैं ये, देश में उपद्रव फैला रहे हैं।
कहेंगे बिल्कुल उपद्रव फैला रहे हैं भाई।
और ये जो इनकी जिम्मेदारी लेते हैं, Rakesh Tikait ने इस पूरे आंदोलन की जिम्मेदारी ली है, वो इसकी जिम्मेदारी लेंगे? इनके बेटे की जो उन्होंने मौत कर दी है मार मार के, जिनको मार दिया है, उनकी जिम्मेदारी लेंगे?
जिम्मेदारी कौन लेने आता? कोई नहीं जिम्मेदारी लेता है। वो तो जिस जिसका पति मरा है, जिसका बाप मरा है, जिसका बेटा मरा है, उसके दिल पर हाथ धर के पूछिए कितनी दर्द उनको हो रही है। ये कोई समझ सकता है? कोई नहीं समझेगा।
बिल्कुल।
कुछ भी लाभ नहीं है, जो होना होगा वो तो होगा। आंदोलन करने से कोई लाभ नहीं है। अब वो लोग कर रहे हैं, उन लोगों की मानसिकता है वही कर रहे हैं, लगता है उन्हें ये सब हो जाएगा। अब हम लोगों को तो लगता नहीं है।
आंदोलन करने के लिए तो सरकार ने मना किया ही नहीं, लेकिन आंदोलन करने के साथ साथ आप लोगों की जानें क्यों ले रहे हैं?
अब ये तो जानकारी नहीं है, जाने क्यों ले रहे हैं भाई, क्या सिस्टम है उनका जानकारी मतलब जान लेने का, ये तो नहीं पता है। अब हम लोग जो मौके पर वहाँ थे भी नहीं, हम वहाँ नहीं गए थे, जैसा वीडियो में देखा गया है उसी तरीके से।
अच्छा अच्छा, अब वीडियो जब आपने देखा आपको कैसा लगा वीडियो देख के, क्योंकि आपके दोस्त रहे होंगे, आप यहीं रहते हैं।
हाँ बिल्कुल दोस्त रहे देख करके बहुत कष्ट हुआ भाई। हमारा साथी था, गांव का था, हमारी ग्राम पंचायत का था, कष्ट हुआ देख करके। इस तरीके के हादसे नहीं करने चाहिए उन लोगों को। अपना जो भी कार्य करना था वो करते, चक्का जाम किया, कुछ भी किया करते, लेकिन उसकी जान नहीं लेनी चाहिए थी। ये गलत किया उन लोगों।
वीडियो में कुछ और ही बुलवाने की कोशिश कर रहे थे।
हाँ, ये गलत किया उन लोगों ने। हाँ, ये नहीं करना चाहिए।
सरकार को कुछ एक्शन करना चाहिए इस पे उनके खिलाफ।
बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। अगर करेगी नहीं सरकार तो किसी दूसरे पर भी हावी हो सकते हैं।
आज उसके पर कल हमारे पर भी हो सकता है। जो हरिओम मिश्रा, जो माननीय मंत्री जी का ड्राइवर था हरिओम मिश्रा, उसकी भी डेथ हुई है। वो मेरा बहुत करीबी मित्र था जी, उसकी हुई है, मेरे पास फोटो है। तो उसको उसके हाथ पैर तोड़ दिए हैं तो वो घायल पड़ा है। जब उन्होंने ये कहा है कि वीडियो में मेरे पास है, तो उन्होंने कहा है कि गाड़ी पलटो गाड़ी पलटो, तो वो लड़का थोड़ा सा उठने की कोशिश किया कि गाड़ी मेरे पर कहीं ना पड़ जाए, फिर आग लगा दें तो मैं बिल्कुल मर जाऊँ। तब उसने हल्का सा सर उठाया है, तो उसके एक लड़का मतलब मौके पर खड़ा था कि ये सर उठाया किसको मार दें, तो दोबारा से उसके गर्दन पे इतनी तगड़ी लाठी मारी, मैं आपको वीडियो दिखा सकता हूँ। तो वो लड़का फिर मौके पर ही ढेर हो गया। हाँ, ये मतलब उसके संग
मतलब ऐसी इनकी मानसिकता है कि इंसान को पहले उठता हुआ देख के फिर उसको मारा है। तो ये क्या दरिंदगी इनके दिमाग में है? किसान अपने आप को बता रहे हैं।
किसान नहीं, ये जल्लाद हैं। किसान तो ऐसा नहीं कर सकता है। किसान जब वो चलो मार लिया था आपने, फिर अगर आपको किसान आप थे तो कुछ तो रहम आती। जब वो हाथ जोड़ रहा था, आ, हमारे यहाँ ये है कि अगर कोई भी आतंकवादी हो, अगर वो सरेंडर करता है तो हम लोग उसको मारते नहीं हैं। अगर जब हाथ खड़ा कर देता है तो हम लोग उसको नहीं मारते हैं, आ, फिर उसको पकड़ लेते हैं, गिरफ्तार करते हैं, सजा जो भी होना होता है वो हम लोग देते हैं, लेकिन मारते नहीं हैं। लेकिन उसको तो फिर बेरहमी से बाद में डुबो डुबो कर मारा गया है। हाँ, उसके सर में तलवार मारी नहीं गई है, तलवार घुसोड़ के घुमा दिया गया है। जिस तरीके से मैंने देखा था कि तरबूज में गोला रख के दगा दो ना, इस तरीके से खोपड़ी उसकी फटी थी। मेरे पास क्लिप है वीडियो की, मैं आपको दिखा सकता हूँ। इतना भयंकर तरीके से दर्दनाक मौत मारे हैं।
क्या बोलेंगे Rakesh Tikait जो बोल रहे हैं कि मासूम किसानों को कुचल दिया गया, उनका हमें मुना, मुनाफा चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, यहाँ आके देखेंगे क्या?
मैम, मैं वो उनको तो बता रहे हैं कि मासूम थे, ये जो हमारा भाई है ख़त्म हुआ, इसके दो बच्चियां हैं, इसका कौन पालन पोषण करने वाला है, ये कोई जिम्मेदार तो है नहीं। इनके आप परिवार से देख के आपको लग रहा होगा कि ये लोग कितने भी सक्षम हैं। घर में चलने वाला वही लड़का था जो घर के बाहर जानता था, शायद इन लोगों को कस्बा भी नहीं पता होगा कि हम कस्बा कैसे जाएंगे, वही जो कुछ करने वाला जी जी, वही समझदार था, वही चलने वाला आगे लड़का था।
वही समझदार थे घर में।
अब वो नहीं है तो इनका समझ लो कुछ नहीं है। अगर इनकी दो लड़कियां शादी करने को बैठी हैं, दो उसकी दो बच्चियां हैं, कैसे पढ़ाएगा? हैं, कोई पढ़ी लिखी Family नहीं है कि जो वो कुछ कर पाए। अभी लड़का काम करने बाहर गया था, आज ही सुबह लौट पाया है।
अच्छा, ये आज आए हैं भैया?
जी जी, आज आए हैं जी जी।
भैया हमारे कुछ नहीं कर पाते हैं, हमारे दो बजे आए, कुछ नहीं जानते हैं भैया हमारे, वही चलते फिरते रहे भैया हमारे।
हाँ। अच्छा, वो भैया सबसे समझदार थे घर में, कमाने वाले थे।
हाँ, सब सब के व्यवहार रहे मेरे भैया का, एक थाना सिंगाई व्यवहार सब कहूँ सदीमा चलते रहे भैया हमारे, सबसे व्यवहार किसी के नहीं रहे कुछ खराब, बहुत भले रहे भैया हमारे। और फिर भैया हमारे देखने गए रहे।
क्या कहेंगे इन लोगों को जिन लोगों ने इस तरीके से आपका मतलब पूरी दुनिया ही एक तरीके से उजाड़ दी है, क्या कहेंगे इन लोगों को? ये क्या, कौन है ये लोग?
बिटिया नहीं जान पाया है। वहाँ पर जब भीड़ लगी रहा है, गाड़ी जब रोक ली नहीं, एक बस खड़ी हो गई आगे, जब गाड़ी हुए आई है वहाँ बनवीरपुर से, तो एक बस खड़ी हो गई आगे, तो बस के मारे गाड़ी वो निकल नहीं पाई नहीं। जब निकल नहीं पाई तब है शीशा उसा तोड़िन ताड़िन है और तब है मारिन पीटिन है, उसी में जो बैठा है हमारे भैया की मौत हो गई।
ठीक है, भावुक हो रही हैं आंटी जब बहुत ज़्यादा बोलते हुए।
हाँ।
अंकल जी आप बोल रहे थे आपका ऐसा बेटा जो सबसे ज़्यादा समझदार था, घर में कमाने वाला था, सब कुछ देखने वाला था, इन लोगों को जिम्मेदार मानते हैं जिन लोगों ने मारा?
ये तो जल्लाद है ही है, हमारे बेटे को मार दिया, जो हमारे बेटे को मार दिया तो वो तो जल्लाद है ही है, वो कोई किसान थोड़ो है। हाँ, हमारा बेटा जब खुशामद कह रहा है, हाथ जोड़ रहा है कि हमें छोड़ दो, हम कुछ नहीं क-, क-, करने आए, हम कुछ नहीं, हमें न मारो, तो उसको मारते हैं, लात मारते हैं, उसको डंडा मारते हैं, गर्दन झुकाते हैं। हमें यही मोबाइल में देख पाए, हमारा भैया ऐसे कह रहा है, हाथ जोड़ता है, खुशामद करता है, लेकिन वो जल्लाद वो कसाई मान नहीं रहे हैं।
अंकल जी इन राजनीतिक पार्टियों को क्या कहेंगे, ये जो दौड़ दौड़ कर लखीमपुर आ रहे हैं लेकिन उन लोगों के घर नहीं जा रहे जिन मासूमों को मारा गया है?
वो यहाँ नहीं आ रहे हैं तो वो, वो जब हमारे नहीं, हमारे बेटे को मार दिया तो वो हम क्या जाने क्या, वो तो जल्लाद हमारे बेटे को मार दिया है। कसाई वो अपने को किसान बताते हैं, किसान किसी को मार नहीं सकता है जान से, किसान नहीं मारेगा, मारेंगे वही आतंकवादी। हाँ हाँ, सब आतंकवादी हैं। मेरे बेटे को जो
सरकार को क्या करना चाहिए, क्या गुहार है आपकी सरकार?
सरकार तो हम चाहते हैं ये कि जो जैसे हमारे बेटे को मार दिया है, हम बे-, अपने बेटे को मारे देखें, जो मेरे बेटे को मार दिया है उसको, उसको वही, वही, वही हालत में उसको कर दिया जाए, तब मेरी आत्मा ऐसी जल रही है, जो मेरे बेटे को मार दिया है तो उसको हम क्या तो जल्लाद ही है।
वो
इन, इन सब में ये जितनी भी राजनीतिक Akhilesh Yadav जी आए, इन सब के बारे में बोल रहे हैं, किसान के समर्थन कर रहे हैं, क्या आप Akhilesh Yadav पर कुछ कहेंगे?
वो आए हैं, वो कह रहे हैं कहीं बक रहे हैं अपने को, उनको किसान की तरफ से वो बक रहे हैं। मेरा बेटा का किसान नहीं था, मेरा बेटा तो कि, किसान था, तो किसान की तरफ हाथ जोड़ता है तो किसने, तो मेरे बेटे के लिए कुछ नहीं कह रहे हैं, तो मैं क्या जानूं, वो Akhilesh Yadav हो कोई हो।
तो उन्होंने सिलेक्ट कर रखे हैं क्या अपने किसान? आप, आपको किसान नहीं मानते, उनको किसान मानते?
तो जो किसान नहीं मानता, मेरे कहने सुनो, मेरे बेटे के यहाँ के नहीं आए।
हम्म, आपके यहाँ नहीं आए इस, ठीक है। तो देखिए जिस तरीके से हमें ये बता रहे हैं, आ, किसान ये भी हैं, खेती ये लोग भी करते हैं, लेकिन उन लोगों ने अपने एक सिलेक्टिव किसान अपने सिलेक्ट किए हुए हैं कि सिर्फ उन्हीं का समर्थन करेंगे। शायद ये वही हैं जिनको पैसा भी इन्हीं लोगों की तरफ से आ रहा है। और जिस तरीके से इन्होंने हमें बताया कि उपद्रव जैसा फैलाया, आतंकवादियों की तरह इन्होंने मारा है तलवार से, लाठी डंडों से, और इनका जो टारगेट था वो सर होता था लोगों का, जान से ख़त्म करना ही इनका मकसद था। अ, बहन जी आप मुझे बताइए, आपके हस्बैंड थे, आप क्या मांग करती हैं सरकार से, क्या बोलेंगी?
मेरे पति हमें नहीं मिल पाएंगे कभी। मेरे बच्चे छोटे छोटे अनाथ हो गए हैं, मैं विधवा हो गई, मैं तो काहे मैं किनारे गई, यही उनकी बहुत बहुत प्यारी बहनी रहे रे रे अब हमरे नहीं तो बुरी आवत।
इनका साधन कुछ, इनकी ज़िंदगी कैसे कटी, कुछ इनका।
सरकार, सरकार की तरफ से, अ, हो रही है चीज़ें, हो देख सकते हैं माहौल बहुत ज़्यादा यहाँ पर भावुक है, सब, अ, बहुत, अ, इमोशनल है। घर वालों को आप देख सकते हैं, बीवी है, दो दो बहनें हैं, अपने भाई की बहुत प्यारी बहनें थी, बहनें भी रो रही हैं, बीवी भी रो रही हैं, पिताजी हैं, उनकी माता है, दो भाई हैं, बाहर रहते थे, ये भाई अभी आए हैं, और जो एक और भाई हैं उनको इतना समझ नहीं है कि बाहर जाके, अ, कमाई कर सके या फिर और चीज़ों पर बातचीत कर सके। एक Shyam Sundar ही थे जो कि घर का खर्चा भी उठा रहे थे और काफ़ी समझदार थे, लोगों से अच्छे से बातचीत भी कर पाते थे। तो इन्होंने इस घर की जो नींव है इन उपद्रवियों ने वो हिला डाली है। जिस तरीके से वो जो वीडियो वायरल हो रहा था, Shyam Sundar जी का वीडियो ही था जिसमें वो हाथ जोड़कर विनती कर रहे थे कि प्लीज़ मुझे छोड़ दीजिए। शायद वो इसीलिए विनती कर रहे थे क्योंकि उनकी नज़रों के आगे उनकी ये दो छोटी-छोटी बच्चियां, उनकी बहनें, उनका परिवार आ रहा होगा, इसलिए वो उनसे विनती कर रहे थे कि मुझे छोड़ दीजिए। लेकिन इन उपद्रवियों ने उनको इस तरीके से मार दिया कि देखने वाले की भी रूह कांप जाए।